नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Gktrack में। तो इस वीडियो में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 देखेंगे जो अभी हाल ही में दिए गए हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण आने वाला है, तो इसलिए आप वीडियो पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की बात करें तो इन पुरस्कारों की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। यह पुरस्कार भारत में प्रतिवर्ष सिनेमा क्षेत्र में दिए जाते हैं। देखिए 2023 में ये उनहत्तरवें यानी कि सिक्सटी नाइन्थवें National film awards दिए गए। इन पुरस्कारों की घोषणा 24 अक्टूबर 2023 को सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से की गई। देखिए ये जो 2023 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिए गए तो ये उनहत्तरवें नंबर के हैं, लेकिन ये पुरस्कार वर्ष 2021 के लिए दिए गए हैं, यानी कि जो 2021 में फिल्में बनी थी तो उन फिल्मों के लिए यानी कि वर्ष 2021 के लिए दिए गए। अब यहाँ पर क्वेश्चन की बात करें तो पहला प्रश्न है 2023 में कौन से राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिए गए? तो मैंने आपको बता दिया 2023 में ये उनहत्तरवें नंबर के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिए गए हैं वर्ष 2021 के लिए। अगला प्रश्न है उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला? तो आंसर बी होगा अल्लू अर्जुन को। तो 2023 में जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिए गए हैं उनहत्तरवें, तो इन पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी कि बेस्ट एक्टर का पुरस्कार दिया गया है अल्लू अर्जुन को। अब इन्हें किस फिल्म के लिए मिला? तो फिल्म का नाम है पुष्पा द राइज। तो इस फिल्म के लिए मिला है अल्लू अर्जुन को बेस्ट एक्टर का पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात करें तो उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दो अभिनेत्रियों को दिया गया है, आलिया भट्ट और कृति सेनन को। तो आंसर डी होगा ए एवं बी दोनों। आलिया भट्ट को गंगूबाई काठियावाड़ी फिल्म के लिए मिला और कृति सेनन को फिल्म मिमी के लिए दिया गया है। तो याद रखना है कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार आलिया भट्ट और कृति सेनन को दोनों को दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का अवार्ड किसे मिला? तो 2023 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता यानी कि बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का पुरस्कार दिया गया पंकज त्रिपाठी को। तो आंसर बी होगा, पंकज त्रिपाठी को फिल्म मिमी के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला? तो आंसर सी होगा पल्लवी जोशी को। तो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री यानी कि बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का पुरस्कार पल्लवी जोशी को द कश्मीर फाइल्स फिल्म्स के लिए दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशन अवार्ड किसे मिला है? तो आंसर ये होगा निखिल महाजन को। तो 2023 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ निर्देशन का अवार्ड यानी कि बेस्ट डायरेक्शन का अवार्ड दिया गया निखिल महाजन को। निखिल महाजन ये Godavari the holy water film के डायरेक्टर हैं, तो इन्हें सर्वश्रेष्ठ निर्देशन के लिए अवार्ड मिला है। अगला प्रश्न है, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड किसे दिया गया? तो पुरुषों में बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड दिया गया काल भैरव को, तो आंसर बी होगा। अब काल भैरव को किस लिए मिला? तो ट्रिपल आर जो फिल्म है इसमें गाना है कोमुरन भीमुडो, तो इस गाने के लिए इन्हें बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड मिला है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड किसे मिला? अब देखिए महिलाओं की बात करें तो महिलाओं में बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड मिला श्रेया घोषाल को, तो आंसर सी होगा। अब श्रेया घोषाल को किस लिए दिया गया? तो एक तमिल फिल्म है जिसका नाम है इराविन निझल, तो इसमें गाना है माइयावा छाइयावा, तो इस गाने के लिए श्रेया घोषाल को बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड मिला। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड किसे मिला? तो आंसर ऑप्शन बी होगा रॉकेटरी द नम्बी इफेक्ट। तो देखिए ये एक हिंदी फिल्म है रॉकेटरी द नम्बी इफेक्ट, तो इस फिल्म को राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है। इस फिल्म के डायरेक्टर कौन है? तो आर माधवन है। तो याद रखना है, डायरेक्टर भी पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? तो 2023 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म यानी कि बेस्ट पॉपुलर फिल्म का पुरस्कार मिला ट्रिपल आर फिल्म को, तो आंसर ये होगा। इस ट्रिपल आर फिल्म के डायरेक्टर हैं एस एस राजामौली, तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में बेस्ट क्रिटिक्स फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? तो देखिए क्रिटिक्स श्रेणी में बेस्ट क्रिटिक्स फिल्म का पुरस्कार दिया गया पुरुषोत्तम चार्यलू को, तो आंसर बी होगा। ये जो पुरुषोत्तम चार्यलू फिल्म है ये एक तेलुगु फिल्म है, तो इस फिल्म को 2023 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट फिल्म क्रिटिक्स अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? तो सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार दिया गया सरदार उधम सिंह फिल्म को, तो आंसर ये होगा। सरदार उधम सिंह फिल्म के डायरेक्टर हैं सुजीत सरकार। इसके अलावा देखिए अन्य भाषाओं की फिल्मों को मिले अवार्ड्स की बात करें तो हिंदी फिल्म का भी दिया गया सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड सरदार उधम सिंह को, बेस्ट गुजराती फिल्म का अवार्ड मिला छैलो शो को, बेस्ट कन्नड़ फिल्म का अवार्ड ट्रिपल सेवन चार्ली को दिया गया, बेस्ट मैथिली फिल्म का अवार्ड मिला समानांतर को, इसी के साथ बेस्ट मराठी फिल्म का अवार्ड मिला एकदा के जाला, best Malayalam film home, best Tamil film का अवार्ड कदेसी विवासई को मिला, बेस्ट तेलुगु फिल्म बनी उपेन्ना और बेस्ट बंगाली फिल्म थी कालोखो।
बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का अवार्ड किसे मिला? अब देखिए बात करें 2023 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया, तो आंसर सी होगा एक था गांव। इस फिल्म को बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है। एक था गांव ये एक गढ़वाली और हिंदी भाषा की फिल्म है। इसके अलावा अन्य पुरस्कारों की बात करें तो best film on family values का अवार्ड चंद सांसे को मिला, ये एक हिंदी फिल्म है। बेस्ट इन्वेस्टिगेटिव फिल्म का अवार्ड लुकिंग फॉर चलान को दिया गया, ये एक अंग्रेजी फिल्म है। बेस्ट एजुकेशनल फिल्म का अवार्ड सिरपिगलिन सिपांगल को मिला, ये एक तमिल फिल्म है। और best film on social issue का अवार्ड दो फिल्मों को दिया गया, मिथु दी ये एक अंग्रेजी फिल्म है और वन टू थ्री ये एक मराठी हिंदी फिल्म है। इसी के साथ बेस्ट एनवायरमेंटल फिल्म का अवार्ड मिला मुन्नम को, ये एक मलयालम फिल्म है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में स्पेशल जूरी अवार्ड किसे मिला है? तो 2023 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में स्पेशल जूरी अवार्ड दिया गया शेरशाह फिल्म को, तो आंसर ये होगा। शेरशाह फिल्म के डायरेक्टर हैं Vishnuvardhan. Next question, best book on cinema का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए सिनेमा पर अच्छी किताब लिखने का अवार्ड किसे दिया गया, किस किताब को दिया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल द्वारा संगीत द इनक्रेडिबली मेलोडियस जर्नी। तो ये एक बुक है, इस बुक के लेखक हैं राजीव विजयकर। तो इस बुक को 2023 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट बुक ऑन सिनेमा का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में नरगिस दत्त अवार्ड किसे मिला? तो आंसर ऑप्शन सी होगा द कश्मीर फाइल्स को। तो देखिए जो द कश्मीर फाइल्स फिल्म है तो ये भारत में एकता के लिए सबसे अच्छी फिल्म मानी गई, तो इसलिए इस फिल्म को 2023 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में नरगिस दत्त अवार्ड दिया गया। द कश्मीर फाइल्स फिल्म के डायरेक्टर कौन है? तो विवेक राजन अग्निहोत्री हैं, विवेक रंजन अग्निहोत्री। और देखिए इसके साथ कुछ अन्य और पुरस्कारों की बात करें तो किसी निर्देशक की सर्वश्रेष्ठ पहली फिल्म के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार दिया गया मेप्पा दियान को, ये एक मलयालम फिल्म है। बेस्ट कोरियोग्राफी का अवार्ड ट्रिपल आर फिल्म को मिला, इस फिल्म के कोरियोग्राफर कौन है? तो प्रेम रक्षित हैं। इसी के साथ बेस्ट स्पेशल इफेक्ट का अवार्ड भी ट्रिपल आर फिल्म को दिया गया, जो इस फिल्म के स्पेशल इफेक्ट क्रिएटर हैं कौन है? तो बी श्रीनिवास मोहन है। बेस्ट म्यूजिक डायरेक्शन का पुरस्कार पुष्पा और ट्रिपल आर फिल्म को मिला। बेस्ट मेकअप आर्टिस्ट का अवार्ड गंगूबाई काठियावाड़ी को दिया गया। बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइनर का अवार्ड मिला सरदार उधम सिंह को। बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइनर का अवार्ड भी सरदार उधम सिंह फिल्म को मिला। बेस्ट एडिटिंग का अवार्ड गंगूबाई काठियावाड़ी को दिया गया। इस फिल्म के एडिटर हैं संजय लीला भंसाली। और बेस्ट चाइल्ड आर्टिस्ट का अवार्ड मिला भाविन रवारी को। तो दोस्तों ये थे 2023 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जिनके नाम की घोषणा भी हाल ही में की गई। अब चलिए आज का प्रश्न देखते हैं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है।
तो आपके लिए आज का प्रश्न है, चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर लैंडर उतारने वाला भारत कौन सा देश बना है? तो इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। इससे पहले मैंने चंद्रयान थ्री का पहले से एक पूरा वीडियो बना रखा है, आपको देखना है तो आपको इस वीडियो के लास्ट में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप यहाँ से जाकर 2023 के सभी टॉपिक वाइज वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा और आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।